देखो 6.1 का आपका 5th question यह figure है given है O R perpendicular to PQ O R perpendicular to PQ मतलब यह आपका angle ROQ यह पूरा और ROP यह दोनों क्या है 90 degree यह given का मतलब है और आपको prove करना है angle ROS ROS देखो इस ROS को मैं angle बन दे रही हूं तो कि नहीं तो ROS ही करते रह जाते हैं हाफ Q O S Q O S इस पूरे को मैं 2 ले रही हूं तो यानि के angle 1 plus 2 यह हो गया ना यह पूरा minus P O S P O S को मैं 3 ले रही हूं यह given है right और Q O अब यहां पे जो हमारा है RO Q यह वाला angle हमने 2 लिया है यहां हम hint 2 ले ले लेते हैं अब देखो proof कैसे करते हैं हमें क्या proof करना है यह ध्यान देना है और क्या given है बस इससे हमारा answer आएगा अगर अब हम देखें देखो यह दोनों angle equal है RO Q is equal to RO P RO Q is equal to RO P RO Q कौन सा angle है 2 और RO P क्या है 1 plus 3 right देखो मुझे चाहिए क्या है 2 minus 3 angle 1 ऐसे ही चाहिए यह angle 1 मैंने ऐसे ही लिख लिया इधर इसको ले देखो आ रहा है answer यह देखो जो answer चाहिए मैं उसी पर अभी focus कर रही हूं अब मैं क्या करते हूं adding angle 1 to both sides दोनों पाइड में अंगल बाने एड कर देती हूं देखो देखे आ रहा है ना answer अब यह तूदर जाके क्या हो जाएगा हाफ आ गया में जो तू प्रूव करना था यह देखो जो प्रूव करना था आ गया में जो ढग़ान दो दोड़ा है झाल झाल प्रूश मैं जो प्रूव कर दो दो दोवकतों क्या